बात वही हो रही थी, बहतर हूरों की, और बात वही चल रही थी, फिल्म कोई आ रही है, फिल्म क्योंके देखी नहीं, तो क्या कहा जाए कि क्या होगा उसमें, लेकिन क्या लग रहा है आपको, कि कुछ जो है, वो पॉब्लिसिटी लेने के लिए इस किसम का टाइटल रखा है या वाकई में कोई मैसेज होगा इस फिल्म में? लोग इसको देखने के लिए बहुत इंप्रस के लिए है कि हमको देखना है, और जितनी में रिव्यूस्ट पड़े हैं और जितनी भी मैने आर्टिकल्स पड़ें हैं और इस मुवीस के बारे में मैं इतना जाती हूं, ज ता एक awareness था उसी तरेकर से बहत्तर हूर भी एक awareness है। इसमें किसी भी धरम को, religion को defame करने की या उनको hurt करने की कोशिश नहीं की गई है। बस एक बहत्तर हूर, virgin हूर के लालच में जो लोग terrorism को accept कर लेते हैं, या गलत हरकतों को accept कर लेते हैं, या गलत चीजों पर रह को accept कर लेते हैं, बस उनको ये बताने की कोशिश की गई है, कि basically ये एक illusion है, ये एक लालच दिया जाता है, जो लोग भी देते हैं, कि तुम ऐसा करोगे, तो तुमको बहत्तर हूर मिल जाएगी, जैसे हमारे हिंदुस्तान में जब Ajman Khasab का statement लिया गया था, तो उसमें कुद एकसेप्च किया था, कि उसको ये बताया गया था, कि अगर तुम जाओ, हिंदुस्तान जाओगे और दम-दम-दम-दम मासूमों की चान लेना, स्टार्ट कर दोगे, तो तुमको जननत सा बहत्तर हूरे मिलेगी, बहत्तर हूरो के बारे में सुनाया है, इविन आपकेarat म्या साजित रशीदी ने भी , तो आपको तो धार्ट वनान सार्टार कोया था था, कभी बदन में बम लगाना या कभी हिंदु लड़की से शादी करके उसको फोर्सिबिली उसको मुसल्मान बनाना तो ये सारे हरकते करते हैं या कनवर्शन कराना अलग जिहाद करना या मदरसे के अंदर बच्चे और बच्चीयों को जबरदस्ति कलमा पढ़ाना या गेमिंग आप के जरिया उसको जबरदस्ति कलमा पढ़ा देना तो ये सारी चीजें जो क्राइम जो चल रहा है वो ये मूदी में ये बताया गया है कि आक्चली में ये वर्जिन बहत्तर हूर कुछ नहीं है आपको उपर में कोई अंगूर बताशा और शराब का चश्मा ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला है और नहीं 135 फूट की खुबसूरत बहत्तर हूर मिलने वाली है तो ब्राय महरबानी आप इस बर्जिन हूर के लालच में धर्थी के लोगों को नुकसान ना पोँचाए तो एक तब एक्जाक्ली आवेर्नेस है जिसको बड़े पर पर पिच्चर की तरह दिखाया गया है कि दाई ऐसा है आप इस लालच में आकर के अपने बदन पर बम और बोली मत बान करके आप आप आतमवारी बन जाओ तो दिसस तब थे हैं आट चलिए थे बिलकुल ऐसा ही है क्यूंकि जाहर है बहुत लोगों को इससे मिस्काइट किया जाता है और बहुत यह बाते बताई जाती हैं बलके मेरे एक दोस्ते वो भी जर्नलिस्त ही हैं तो हम लोग कुछ टाइम पहले मिले बाते बाते कर रहे थे तो यह हूरो वाली बात निकली तो उन्होंने का जो कहा जाता है कि शहत की नहर होगी दूद की नहर होगी और इस तरह से शराब की नहर होगी तो उन्होंने का कि उसमें मुमिन नहाएंगे तो कहते है अगर उसमें नहांके निकलेंगे तो हूर जाएगा और फिर हुरे मिलेगी तो मुझे नहीं लगता कि हुरे आसपास भी पढ़केंगी अगर हुई नहीं कोई तो हर्थो दिना जाओंगे उनसा तमाम मुल्णों से कि कहते हैं कि 135 फूट की हुरे मिलेगी तो यह जो टिंगू-टिंगू से हो जाएंगे यह तो इतने च शे फूट का बहुत जादा तो छे फूट का मर्द यह मुस्मान मर्द कैसे सेक्शुली अपने आपको सैटिस्पाइड कैसे करेगा तो थोड़ा सा अगर माता बुद्धी लगा ले यह बुद्धी जो बश्च हो करके बैठा दिया गया है थोड़ी सी अगर माता जाते हैं मदरसों वगेरा में वहां के लिए जादा यह चीज़े चलती हैं जो बहुत कंट्रोल करने की और इस तरह की बाते करने की और बलके जो आप जैसे कह रहीं थी के सैमिनार्स और यह सब कुछ भी होने चाहिए ताकि लोगों को जो है वो अवेर्नेस हो लेकिन साथ साथ एक का यूनिफर्म सिविल कोर्ट का भी बड़ा चर्चा है आज कल इंडिया में तो वो क्या है उसमें क्या हो रहा है और बहुत सी चीज़ें मुसल्मान जो है बड़े अतरास कर रहें के जी हमारी चीज़ों के अंदर तखल दिया जा रहा है लिकिए भई मुसल्मानो को किस चीज में अतराज नहीं है हर एक चीज में अतराज है हमने बिन्दी लगा ली तो हम तो मुसल्मान नाराज हमने जीन्स पहन लिया तो मुसल्मान नाराज हमने पढ़ाई कर लिया तो मुसल्मान नाराज तो उनको हमारे उपर डिक्टेटर्शिप करने का जैसे जनमस करने का ही काम है तो वो चिट्थी दिखा दो कम से कम हम भी मान लेंगे कि वह तुम अला के भेज़ेवे हो और तुम को डिप्राइब करने के लिए अर्जुदी यूनिफॉर्म सिविल कुछ नया नहीं है अपका 1948 का है जिसमें आर्टिकल 44 में बता दिया गया था मारे अब मसला यहां पर यह आ जाता है कि इन्हों ने चार्टिकल 44 में बता चुका है अब मसला यहां पर यह आ जाता है कि इन्होंने चार शादी करनी होती है इन्होंने 11-12 साल की लड़की जिसका पिरियर्ट सोजाता है इनका शर्या लग होता है कि इसका निकाह हो सकता है अब हमारे हिंदुस्तान तो इसको पॉक्सो एक्ट में देखा जाता है अब हिंदू मेरेज आट में अगर या अगर कोई दूसरे कास्ट और क्रीड का मर्द अगर माइनर बच्चियों उसके साथ सेक्स कर लेता है तो उसको लाइफ टाइम कनवर्शन का उसको पनिश्मेंट मिल जाता है तो एक ही धर्ती पर रहने वाले में एक आदमे शर्या लग का मज़ा लेगा और एक आदमे विचा की तरह खुदकने का मुसल्मानों का कभी खुदक करके हम शर्या लौ पर चले जाएंगे कभी खुदक करके हम चले आएंगे खानून पर और सम्विधान पर देखे हमारा हमारा इस्लाम या शर्या लौ बलादकारियों के लिए जो सजा दिया है वो आपको भी पता है मेरे क पुर्ण ने तो जना को बहुत बदनजर से देखा है तब तो यह कहते हैं तब तो यह जल्दे से टोइस्ट हो जाते हैं नहीं खानूनी कारवाई होनी चाहिए क्योंकि खानूनी कारवाई में बेल का प्रावधान है इनको पता है कि 10 साल 8 साल के बाद छूट करके आ जाएग इसलिए वो खानूनी कारवाई में चले जाते हैं अब जैसे देखिए हमारे शर्या लौ में या इस्लामिक लौ में आर्जुदी हम लोग क्या पड़े है कि अगर कोई किसी लड़की का तलाफ होता है तो इद्दत से लेकर कि उस लड़की का निकाह जब तक दूसरे घर मे खर्च जो है उस हजबन को उठाना पड़ेगा अब यह शर्या लौ यहां पर नहीं मानेंगे यहां पर कहेंगे कि नहीं नहीं तुम 125 सेक्शन फाइल करें क्यों करो क्यों कि दो साल लगेगा फिर रोपीट करके कोट के सामने 1500 पर उसको नक्की कर देगा फिर या तो फिर साल जमात बैठ जाएगा दाड़ी और टोपी पैंड करके और कहेगा कि नहीं यह यह नहीं दे पाएगा बच्चा भी लड़की के कोट में डाल दिया जाएगा तो यह जो यह अपने हिसाब से अपने कमफोर्ट के हिसाब से शरिया लौ और संविधान और खानून पर पू आप देखो आप जितना भी न्यूस देखो या जितने भी आर्टिकल्स पड़ो इसमें कृष्टन को प्रॉबलम नहीं है हिंदू को प्रॉबलम नहीं है किसी को प्रॉबलम नहीं सर्फ मुसल्मानों को प्रॉबलम मुसल्मानों को प्रॉबलम मुसल्मानों को प्रॉबलम कि बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जो हिंडूों में भी गलत थी जिसको मॉडिफाइग किया गया तो इसलाम में सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो यही है ना कि मॉडिफाइग नहीं करना चाहते हैं यह उसके उपर सवाल भी करना मना है किसी बात के उपर लेकिन यह सब चीज़ को कि मुस्लिम वोट्स भी तो चाहिए होते हैं तो अब वो अपोजिशन जो है वो जाईरे कॉंग्रेस हमेशा से एक देखा गया बलके पाकिस्तान में भी बड़ी पसंद की जाती है वो कहते ही वो मुस्लिम के साथ कड़ें और यह मुस्लिम के साथ नहीं खड़े यह और कि आपके जो प्राइम मिनिस्टर है उनको तकरीबन हर इसलामिक कंट्री ने जो है वो हाइस्ट दिये पाकिसान को छोड़ के हम भी दे देंगे अभी हम सोच रहें जब हमें कुछ फाइदा नजर आएगा तो हम सबसे आगे बढ़के दे देंगे लेकिन कुछ इसका connection आपको को अभी एक्जाम्पल्स दिये हैं कि इतने इतने यहर में बहुत सारे कैसे साय थे तब बीजेपी की सरकार थीगी अर्जूदी मैं बहुत क्लियर करके बता देना चाहती हूं ताकर वीवर्स को भी समझ में आए कि अभी जो नौ साल से मुदी जी की सरकार यहां पर है इसक पॉलिटिक्स और खानून को बिलकُल अलग कर रखा गया है एक दम अलग है पॉलिटिक से कानून का और उसके जजमेंट का उसके इम्पलीमेंटेशन का नान का कोई रिषता और नाता लहिए है जो जो क्रमिनल है उसको उसको खानूनी कारवाही से ही नjarों से देखा तब तो मोदी जी की सरकार नहीं थी. 2016 में मेरा प्रेटिशन फाइल हुआ था. मैं वेस्पिंग ओल से एक सो अरतों से ज्यादा में नेकर गई थी. और 2017 में बेंचमार्क वर्डिक आया था. 1948 में ही कॉमन लॉग की बात कर दी गई थी. तो यह जो सिनारियो उसमें आपको बता रही हूँ. यह 1995 में कृष्टिन ने फॉस्टर पेरेंट्स के लिए एक PIL फाइल गया था. तब भी मोदी जी की सरकार नहीं थी. तो इसमें पॉलिटिक्स और खानून एकदम दो अलग चीज़े हैं. अब आपने एक और सवाल कर किया है, कि मुसल्मान जो है, आपके पाकिस्तान में ही ज्यादा हुआ बनाया जाता है, कि यहाँ पर मुसल्मानों ने इतनी हट गर्मी मचा करके रखी है. अब ही इंट्रव्यू स्टाट करने से करते करते, वक्ती मैंने पहले में ही बोल दिया है, कि कन्वर्शन के नाम पर यहाँ पर इतनी हट गर्मिया है, इतनी यहाँ पर दिलेरी मचा करके रखी है, कि कानूनी तरिक से अगर इनको दरपकड़ ना किया जाए, तो हमारे तो यह मुसल्मान जो है ना लोंगे उठा करके नाचना स्टार्ट कर देते, आकर क्या ऐसा मसला है आर्जुदी, कि एक शैनवास को दिली के एक शैनवास को गेमिंग आप के जरिया हिंदू बच्चों को कलमा पढ़ाना पड़ा, आकर ऐसा क्या रीजन है, कि गंगा जमना इंग्लिश मेडियम स्कूल में, मद्यपर्देश में, स्कूल के अंदर बच्चियों को मार पीट करके हिजाब पहनाना पड़ा और उनको इस्लामिक किताबे पढ़ानी पड़ी, उनको असर्ड किया है उन्होंने, एड्मिनिस्ट्रिशन के लोग जो है वो अरेस्ट हुए है, लब जहाद जैसी चीज़े सामने आ रही हो, तो लब जहाद आ गया, तो हर चीज़ पर खानून ला करके इन मुसल्मानों को कंट्रोल करना पड़ रहा है, आप सोचो कि इन्होंने यूपी में जाकर के मंदिर में 50 लोगों ने नमाज पढ़ डाली, अब पाकिस्तान मे कहुआ बना, एक तो जब ये बिल्लो रानी आया था, वो जाकर के साथ, एनो कॉंडा की तरह जहर उबलना स्टार्ट कर दिया, उसके बाद पर आपके शैबार शरीफ बैड़ गये, वो वीडियो कॉन्स में, मैं आपको रोकूंगी, एक सेकेट के लिए रोकूंगी, नाज वही लीजिए, ये जो आप कहरी हैं, बिलो रानी, ये शेख रशी साब ने रखा था और हम उनने भी अप्रिशेट नहीं करते हैं इस बात के लिए, लेकिन हाँ, अगर उनकी बात आपको स्टेटमेंट सहीं नहीं लगा, यू कन सेथ, नो इशू है, तो अब तो फिर मैं पाकिस्तान या आपके पाकिस्तान ते ज्यादा पॉबलेशन ने मुस्लमान ही, ये मानने से तो कोई इंकार नहीं कर सकता है, इतने पॉबलेशन है, और जो चुनिंदा जो मुसलिम और्गनाइज़ेशन के लोग हैं, या जो मदर से के अंदर जो ये सारे कुराभात करवा रहे हैं या जो criminal or terrorism activities कर रहे हैं तो यहां के खानून को तो इतनी authority है ना कि वो उसको control कर सकते हैं अगर पार्किस्ट्रीट जैसे एडिया में दो मुसल्मान भाई नासर खान और खादर खान अगर वलाकार करता है तो क्या उसके पर खानूनी करवाई नहीं होगी ठाइतर से पर से करेंगे में इचाइए, तो अब अगर कर देते हैं तो हाई इसलाम हाई इसलाम, मीरा इसलाम के तु यह सारे हंडे और यह सारे जो चीजें यह नहीं चलेंगा। यह हं магаз año हिंधूस्तान बाहां सबस्सटान में hindi क्राइब अउसके स्जांगे Look नहीं बिल्कुल जो जो बात है वो बिल्कुल सामने आनी चाहिए और अगर पाकिस्तान की तरफ से कोई स्टेटमेंट आती है तो जिस किसम की न्यूज इदर उदर से आती है उसको लेकर और एक तरीका भी है कि चाहे जितना मर्जी कुछ अच्छा हो रहा हो लेकिन पाकिस्तान की तरफ से जो है वो इंडिया के लिए कुछ ना कुछ नेगेटिव ही जाता है इस चीज़ को मैं भी कहती हूं कि नहीं होना चाहिए लेकिन एक चीज़ लास्ट में मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि बहुत से लोगों को देखा है बहुत से जामपल्स सामने हैं पहली की भी और अभी की भी जिसमें मुस्लिम लड़कियों ने शादी की है या दोस्तियां हैं उनकी हिंडू लड़कों से और वैसे भी जहां पर 85% हिंडू हो वहां पर अगर किसी मुस्लिम लड़की की दोस् तो अगर हिंदुस्तान में हिंदु जादा हैं तो मुस्लिम लड़कियों की क्यों नहीं हो सकती तो वो अपने बात क्यों की थी क्यों कि यहां पर नेका थबास है सुभूही खान है और कई क्यों सब्कुत्ट तो मतिविधन और स्व जादी है और के लिए जबात का देखी है नहीं स्थिलीत। मर्ग, मुस्लिम लड़के, हिंदू लड़कियों को प्रेम के जाल में फसा करके, ट्राप करके, उनसे शादी करते हैं, या सेक्शुली यूज करते हैं, और फिर उनको धरम परिवर्तन फोर्सिबली करवाते हैं, फिर उस हिंदू लड़की के पेट से जो बच्चा पैदा हो में सनातनी भाईयों में बिल्कुल नहीं पाया जाता है, अब मैं इसको थोड़ा सो और अच्छे से एक्स्प्लेइन करके बता देती हूं, जब मैं क्या कोई भी मुसल्मान लड़की या कोई भी धरम की लड़की, जब हम लोग हमेशा गैदरिंग में, क्योंकि आपने कु सेमिनार्स में जाते हैं, तब हमें यह अबजेक्शन नहीं मिलता है, क्या आपने सर पे दुपट्टा नहीं रखा या बदन पे दुपट्टा नहीं रखा या अपनी छाती नहीं धगी दुपट्टे से, लेकिन अगर एक मौलाना से या एक मुसल्मान से मिलो, तो वो हमें याद दिला देता है, कि मेरी छाती पर दुपटा है कि नहीं है. तो इसका मतलब है कि मॉल्भी और मुल्ला और मुसल्मान मर्ड की नजर टारेक्ट मेरी छाती पर ही जाती है, मेरी credibility, मेरी qualification पर, मेरी positivity पर नहीं जाती है. तो मैं यह बताने की कोशिश वहाँ पर करी हूँ, कि हिंदू की नजरे जो होती है, वो बहुत साफ और शफाफ होती है, और अगर मुसल्मान लड़की हिंदू लड़के से शादी करती है, बिल्कुर करती है, लेकिन percentages बहुत कम है, बहुत रहा रहा है, तो उनको यह force नहीं किया जाता है, कि आपको धरम परिवर्तन करना है और हिंदू बन जाना है, मेरी एक बहुत खरीबी दोस्त, उन्होंने पटना में एक हिंदू डॉक्टर से शादी की ती, आपको मैं बिल्कुल explain करना चाहूंग मेरी फ्रेंड थी और उसने पटना के डॉक्टर से शादी की थी, जो हिंदू थे, प्रसाथ फैमली के थे, और वहां पर आपको मैं बता रही हूं कि उन बो लो पैट पालते थे, खुटे पालते थे, तो जिस रूम में वो दोनों हस्बेंट बाइफ रहते थे, उस रूम म होते थे, वो जूता पहन करके, क्योंकि काफी बड़ा आलिशान घर था, तो नहीं, नहीं, तो उन लोग जूता पहन कर मज जा ना, क्योंकि मेरी बहु जो है, वो नमास पढ़ती है, पूरे रमजान में उन लोगों ने जो एहतराम और जो इजद दिया है,